Hello friends, welcome to my YouTube channel. और आज हम लोग एक नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं। हमारा फार्माकोलॉजी का टॉपिक है और आप लोगों को समझ में आ रहा होगा टॉपिक किस चीज़ के बारे में है, ये आप लोगों के सामने क्लियर हो रहा है। जी हाँ, हम लोगों का टॉपिक जो है आज का वो है antiseptic, disinfectant and ectoparasiticides. जी हाँ, antiseptic, disinfectant and ectoparasiticides, ये हमारा आज का टॉपिक है। और इस टॉपिक को हम लोग दो पार्ट में पढ़ेंगे आज ही की क्लास में। एक हमारा पार्ट है antiseptic और disinfectant का, उसके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आते हैं उसके बारे में बात करेंगे, और दूसरा पार्ट होगा हम लोगों का एक्टोपैरासाइटिसाइड्स का। ठीक है, पहली चीज़ तो मैं ये बता दूं, जो आपके गवर्नमेंट एग्जाम है फार्मा के, या जो भी आपका जीपैट नैपर का जो भी एग्जाम होता है, उसमें इस टॉपिक से बहुत ही सुपरफिशियली क्वेश्चन पूछा जाता है। लेकिन इसको पढ़ना इसलिए ज़रूरी है कि सुपरफिशियल क्वेश्चन जब गलत होता है तो हमें बहुत ज़्यादा दुख होता है। चलिए बात करते हैं। पहला हमारा है antiseptic और disinfectant का क्या कॉन्सेप्ट है। तो antiseptic and disinfectant are the agents which inhibits और किल microbes ऑन कॉन्टैक्ट। ये एक सिंपल लाइन लिख दी इन्होंने। क्या बोला कि antiseptic और disinfectant वो एजेंट होते हैं जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म को या तो किल करें या फिर उनको इनहिबिट कर दें जब वो उनके कॉन्टैक्ट में आते हैं तब। अगला पॉइंट बोल रहे हैं agents used on living surfaces are called antiseptic और agents that are used for inanimate objects are called disinfectant. बहुत अच्छा पॉइंट है यहाँ पे। इन्होंने क्या बोला, ऐसे एजेंट जो लिविंग सरफेस के कांटेक्ट में आ रहे हैं, जो लिविंग सरफेस के लिए यूज किए जा रहे हैं, उनको हम लोग बोलते हैं antiseptic. ऐसे एजेंट जो नॉन लिविंग या इनएनिमेट ऑब्जेक्ट के लिए यूज कर रहे हैं, उनके ऊपर जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उनकी ग्रोथ को, उनको किल करने के लिए यूज कर रहे हैं, उसको बोलेंगे हम लोग disinfectant. ठीक है, इसको और बेटर तरीके से समझ सकते हैं, जैसे कि आपके अभी हाथ में, सभी लोगों के हाथ में फ़ोन है, ठीक है, जिससे आप लोग ये वीडियो देख रहे हो मेरा। तो जो आपकी फ़ोन की स्क्रीन है, उस स्क्रीन के ऊपर एक बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट हैं। उन माइक्रो ऑर्गेनिज्म को अगर मैं बोलूं कि मुझे किल करना है, उनको हटाना है वहां से, तो मैं क्या यूज़ करूंगा, antiseptic या disinfectant? कौन सा टर्म यूज़ होगा? भाई आपका फ़ोन नॉन लिविंग है, इसलिए आपका वर्ड यहाँ पर यूज़ होगा disinfectant. क्लियर हुआ? Antiseptic में कब यूज़ करता, अगर ये आपके जो हाथ हैं, आपके जो हैंड्स हैं जिससे आप फ़ोन पकड़े हुए हो, इनके ऊपर माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट है, तो अगर हैंड पे से आपको माइक्रो ऑर्गेनिज्म हटाना है तो उसके लिए हम लोग वर्ड यूज़ करेंगे antiseptic. ठीक है, तो ये बेसिक क्लियर हुआ। लिविंग सरफेस पे माइक्रो ऑर्गेनिज्म हटाना है, that means antiseptic. अगर नॉन लिविंग पे से माइक्रो ऑर्गेनिज्म हटाना है तो उसके लिए हम लोग यूज़ करेंगे वर्ड disinfectant.
आगे चलते हैं, एक टर्म आता है जर्मीसाइड, ठीक है। जर्मीसाइड वर्ड किसके लिए यूज किया जाता है? It covers both category of drug. अगर आपके सामने कहीं भी लिखा हुआ है जर्मीसाइड, इसका मतलब वो आपका antiseptic और disinfectant दो, दोनों ही दोनों आपकी कैटेगरी को वो कवर कर रहा है। अगला पॉइंट, डिसइंफेक्शन एंड स्टरलाइजेशन। एक वर्ड नया आ गया यहाँ पर, स्टरलाइजेशन। क्या डिफरेंस है? Disinfection means reduction in the number of viable pathogenic microbes to a level that they are not risky to individual. इसका मतलब होता है कि पूरी तरीके से माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल नहीं करता है, ये उस लेवल तक माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल करेगा कि वो आपके लिए रिस्की ना हो। और ये लिखा हुआ है that are not risky to individual, ठीक है। लेकिन अगर मैं बात करूं स्टरलाइजेशन की, तो क्लियर एक लाइन लिख दी है मैंने, sterilization means complete killing of all forms of microbes. Micro organism के जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं उनको पूरी तरीके से किल करने को हम लोग बोलते हैं स्टरलाइजेशन। तो ये बेसिक डिफरेंस होता है हमारा डिसइंफेक्शन और स्टरलाइजेशन में, ठीक है। क्लियर हुआ? आगे चलते हैं। इसके बाद आता है हम लोगों का स्पेक्ट्रम ऑफ एक्टिविटी। स्पेक्ट्रम अगर कहीं भी वर्ड आ जाए फार्माकोलॉजी में, इसका मतलब ये होता है कि वो कौन-कौन से टाइप के माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल कर सकते हैं। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर टर्म बोलूँ कि वाइड स्पेक्ट्रम, एक आपने सुना है नैरो स्पेक्ट्रम, तो वाइड स्पेक्ट्रम का मतलब होता है कि बहुत सारे, बहुत तरीके के माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल कर सकता है, बैक्टीरिया को किल कर सकता है, ग्राम पॉजिटिव भी, ग्राम नेगेटिव भी। लेकिन नैरो का मतलब होता है बहुत ही लिमिटेड बैक्टीरिया है जिनको किल करना है। चलिए, तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि majority of them are wide spectrum activity, some are selective. मतलब ज़्यादातर जो आपके antiseptic और disinfectant होते हैं वो वाइड स्पेक्ट्रम होते हैं, लगभग मोस्टली सभी को किल कर देते हैं। कुछ सिलेक्टिव भी हैं और सिलेक्टिव के एग्जाम्पल आपको बता रहे हैं, जैसे कि हेक्साक्लोरोफीन, इनको आप थोड़ा अच्छे से रिमाइंड करेंगे। हेक्साक्लोरोफीन, क्लोरहेक्सिडीन, क्लोरहेक्सिडीन बहुत कॉमन है, यूज करते हैं इसको, माउथ वॉश भी इसका आता है क्लोरहेक्सिडीन का। Quaternary ammonium antiseptic, gentian violet and acriflavine, ये जो सारे के सारे आपके हैं ये हम लोग ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के लिए यूज करते हैं। समझ में आ गया? अगला है सिल्वर नाइट्रेट की अगर हम बात करें तो ये बहुत ज़्यादा एक्टिव होता है गोनोकोकाई के लिए, सिल्वर नाइट्रेट। और अगर हम बात करें बेंजोइल परऑक्साइड की, तो बेंजोइल परऑक्साइड आपका प्रोपियोनोबैक्टीरियम एक्नेस के लिए यूज होता है, ठीक है। प्रोपियोनोबैक्टीरियम एक्ने के लिए हमारा जो यूज होता है वो होता है बेंजोइल परऑक्साइड। अगर हम बात कर रहे हैं antiseptic और antiseptic के लिए, तो वहां पर एक्ने के लिए हम बेंजोइल परऑक्साइड सॉल्यूशन को यूज कर सकते हैं, डायरेक्टली नहीं करते हैं, एक इसको फॉर्म में बनाया जाता है। किसी भी केमिकल का डायरेक्ट यूज कभी भी हम लोग बॉडी के ऊपर नहीं करते हैं, कुछ लिमिटेड अमाउंट रहता है जो हम लोग अकॉर्डिंग टू द फॉर्मुलेशन डालते हैं।
आगे बात करते हैं, स्पेक्ट्रम ऑफ एक्टिविटी आपको समझ में आ गई। इसके बाद अगला पॉइंट आता है हम लोगों का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन। क्या मैकेनिज्म रहता है, कैसे वो बैक्टीरिया को किल करते हैं, उनकी ग्रोथ को रोकते हैं। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहली मैकेनिज्म है oxidation of bacterial protoplasm. Bacteria का जो प्रोटोप्लाज्म होता है, देखो प्रोटोप्लाज्म का मतलब क्या होता है कि वो पूरा के पूरा पार्ट जहां पर उसके सेल ऑर्गेनलीज प्लस उसका न्यूक्लियस, ये दोनों ही की दोनों चीजें प्रेजेंट है, ठीक है। साइटोप्लाज्म में सेल ऑर्गेनलीज प्रेजेंट रहते हैं, अगर आप उसमें न्यूक्लियस भी ऐड कर देते हो तो उसको हम लोग प्रोटोप्लाज्म बोलते हैं। तो बैक्टीरिया का जो प्रोटोप्लाज्म होता है, अगर उसका ऑक्सीडेशन कर दिया जाए, उसको ऑक्सीडाइज कर दिया जाए, तो उसकी जो ग्रोथ होती है बैक्टीरिया की वो आपकी रुक जाती है। एक और मेरे पास तरीका क्या है कि denaturation of bacterial proteins including enzymes. भाई एक काम ये करो कि जो बैक्टीरिया के जो प्रोटीन है उसको डीनेचुरेट कर दो। डीनेचुरेशन का मतलब भी क्या होता है कि जब भी कभी कोई भी प्रोटीन आपका जिस नेटिव फॉर्म में प्रेजेंट है, मेरा पॉइंट समझेंगे इसको, ये वर्ड आपका बायोटेक्नोलॉजी में भी आता है। डीनेचुरेशन का मतलब क्या होता है कि जब भी कोई प्रोटीन आपके, ये लिखा हुआ डीनेचुरेशन, जब भी कोई प्रोटीन आपका नेटिव फॉर्म में प्रेजेंट है, या तो मान के चलिए क्वाटरनरी फॉर्म में है, टर्शियरी में है, सेकेंडरी में है, जब उससे टूटकर वो किसी और फॉर्म में आ जाए तो उसी को हम लोग बोलते हैं डीनेचुरेशन, ठीक है। तो जब वो दूसरे फॉर्म में आता है तो स्टेबल नहीं रह पाता और एक तरीके से आपके बैक्टीरिया की, अ, जो ग्रोथ होती है, जो उसकी लाइफ होती है, खत्म हो जाती है प्रोटीन के डीनेचुरेशन होने की वजह से। तो ये भी एक मैकेनिज्म है कि जो antiseptic होते हैं वो बैक्टीरियल प्रोटीन को डीनेचुरेट कर देते हैं। और तीसरा क्या है कि ये परमिएबिलिटी बढ़ा देते हैं बैक्टीरिया के मेम्ब्रेन की। जब उसकी परमिएबिलिटी बढ़ जाएगी तो आराम से वहां से प्रोटीन्स और जो भी चीज़ें वो निकल जाएंगी, आराम से आपका जो antiseptic है वो उसके ऊपर काम करना शुरू कर देगा। तो ये आपकी तीन मैकेनिज्म है जिससे आपका antiseptic और disinfectant वर्क करता है, ठीक है। तो ये हुआ आपका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन। अगला हमारा पॉइंट आता है यहाँ पर, that is potency. जी हाँ, ये क्वेश्चन आपसे कई बार एग्जाम में आया है और मैं जो बता रहा हूं इस फॉर्मूले को आप लोग नोट कर लेंगे कि जर्मिसाइडल एक्टिविटी, जर्मिसाइडल पोटेंसी के लिए एक फॉर्मूला दिया गया है, बस यही एक फॉर्मूला पूछा जाता है जो काम का है, बस वही याद करना है, फिनोल कॉफिशिएंट और रीडल वाकर कोफिशिएंट। ये साइंटिस्ट थे इसलिए इनका नाम से भी कोफिशिएंट जाना जाता है। इन्होंने एक फॉर्मूला दिया था कि कैसे आप पता करोगे किसी भी जर्मिसाइड की पोटेंसी क्या है। तो उन्होंने क्या बताया कि it is the minimum concentration of test drug. क्या बोला है समझेंगे, minimum concentration of test drug required to kill a 24 hour culture of Bacillus typhosa in 7.5 minute at 37.5 degree Celsius divided by phenol under same condition. मतलब उन्होंने क्या बोला कि साढ़े सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड पे और साढ़े सात मिनट के लिए अगर आप किसी भी ड्रग की वो मिनिमम कंसेंट्रेशन लो जिससे कि वो 24 घंटे वाले बैक्टीरिया के बी टाइफोसा के कल्चर को किल करने में कामयाब हो। ठीक है, नहीं समझ में आया? जैसे मैं फिर से समझाता हूँ, आपके पास कोई 24 घंटे तक का कोई कल्चर रखा हुआ है बी टाइफोसा का, ये हमने एक स्पीसीज ले ली बैक्टीरिया की, और वो साढ़े सात मिनट में thirty seven point five degree temperature पर वो मिनिमम कंसेंट्रेशन उस ड्रग की जो उसको किल कर दे, उसको उस कंसेंट्रेशन को डिवाइड कर दो फिनॉल से कि कितना कंसेंट्रेशन का फिनॉल है, कितना कंसेंट्रेशन का फिनॉल है जो सेम टेम्परेचर पर सेम टाइम के लिए उस वाले बैक्टीरिया वो 24 घंटे वाले बैक्टीरिया को किल कर रहा है। जब इन दोनों का डिवाइड कर दोगे तो अगर आपका बहुत, अगर आपका बहुत अच्छा, अ, पोटेंसी होगी तो इसकी वैल्यू हमेशा 1 से कम आएगी। ठीक है, इसकी वैल्यू हमेशा कम से 1 से कम आएगी फिनॉल कोफिशिएंट की या रिडल वाकर कोफिशिएंट की। तो ये आपका एक फॉर्मूला होता है जो आपको याद करना है, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, यहाँ से क्वेश्चन जरूर आता है कि फिनोल कोफिशिएंट का और रिडल वाकर कोफिशिएंट का क्या आपका फॉर्मूला होता है। तो minimum concentration of test drug required to kill 24 hours of B typhosa in 7.5 minute at 37.5 degree temperature, phenol divided by phenol under the same condition. तो ये आपको फॉर्मूला याद करना ही करना है। आगे चलते हैं, आगे आपका दिया हुआ है क्लासिफिकेशन, मतलब कौन-कौन से ड्रग्स हैं जो हमारे काम के हैं, जो antiseptic disinfectant में आते हैं, समझते जाएँगे। सबसे पहले आते हैं आपके फिनॉल डेरिवेटिव्स। जी हाँ, फिनॉल डेरिवेटिव्स। फिनॉल डेरिवेटिव्स में ड्रग हैं आपके फिनॉल, बहुत अच्छा antiseptic आपका disinfectant है। क्रिसॉल, ये भी है आपका, हेक्स, हेक्साइल रिसोर्सिनॉल, क्लोरोक्सिलेनॉल एंड हेक्साक्लोरोफिन। तो ये सारे फिनॉल डेरिवेटिव्स हैं जो बहुत अच्छे तरीके से काम करते हैं। अगला है आपका ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स, क्योंकि अभी देखो मैंने क्या बताया था कि जो बैक्टीरिया के प्रोटोप्लाज्म को क्या कर दे, ऑक्सीडाइज कर दे। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स में आपके potassium permanganate, hydrogen peroxide and benzoyl peroxide. ठीक है, इसके बाद आपका तीसरी कैटेगरी आती है हेलोजन्स की। हेलोजन्स भी आपका बहुत अच्छा disinfectant बहुत अच्छा काम करता है, जैसे क्लोरीन है, आयोडोफोर्स है, आयोडीन है, क्लोरोफोर्स है। आपने सुना होगा गांव में क्लोरीन की गोली डाल देते हैं पानी की टंकी में, है ना। तो उसका रीजन ही यही होता है कि वो disinfectant का काम बहुत अच्छा करता है। antiseptic तो इतना अच्छा नहीं है, बट disinfectant बहुत अच्छा होता है आपका क्लोरीन या जो हेलोजन्स होते हैं। उसके बाद आपका अगला आता है बाईग्वेनाइड्स, और बाईग्वेनाइड्स बहुत फेमस है ये आपका, जो आप लोग यूज़ भी करते हैं इसको। ड्रग का नाम है आपका क्लोरहेक्सिडीन।
मैं आपको ये बता दूं, क्लोरहेक्सिडीन आपका बहुत अच्छा antiseptic बोल सकते हो आप, और इसका माउथ वॉश आता है बहुत, आपके अगर दांतों में जर्म्स प्रेजेंट हैं तो ये बहुत अच्छी जर्मिसाइडल एक्टिविटी शो करता है। क्लोरहेक्सिडीन ग्लूकोनेट एक साल्ट होता है इसका, ग्लूकोनेट साल्ट, तो उसके साथ ये आपका मार्केट में अवेलेबल है। अगला है क्वाटरनरी अमोनियम। क्वाटरनरी अमोनियम में आपका ड्रग है cetrimide, benzalkonium chloride and dequalinium chloride. तो ये आपके क्वाटरनरी अमोनियम कंपाउंड हैं जो हम लोग यूज़ करते हैं as an antiseptic and disinfectant. Soap भी हमारे आते हैं जो ऐसे जिनके अंदर सोडियम पोटेशियम साल्ट प्रेजेंट होगा, तो वो भी हमारा बहुत अच्छा antiseptic की तरीके से काम करता है। तो ये हमारा <clears throat> antiseptic का हुआ। इसके अलावा और भी प्रेजेंट होते हैं, जैसे कि आगे बात करते हैं एल्कोहल्स। एल्कोहल्स में आपके आते हैं इथेनॉल और आइसोप्रोपेनॉल। जो आइसोप्रोपेनॉल होता है ये भी आपका बहुत अच्छा antiseptic है। अभी कोरोना के टाइम पे आइसोप्रोपाइल अल्कोहल ही हम लोग बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं हैंड को रब करने के लिए, है ना। ये आपका disinfectant भी बहुत अच्छा होता है। इसके बाद आपका एल्डिहाइड है। एल्डिहाइड कैटेगरी में आपका फॉर्मेल्डिहाइड और ग्लूटर एल्डिहाइड, ये दोनों ही आपके बहुत अच्छे antiseptic और disinfectant की तरीके से काम करते हैं। एसिड्स में जाएं तो बोरिक एसिड, बच्चों में आपने देखा होगा छोटे बच्चों को पाउडर लगाया जाता है, वो बेबी में जो पाउडर्स होते हैं उनके अंदर बोरिक एसिड प्रेजेंट होता है। तो बोरिक एसिड वाला जो पाउडर होता है वो हुआ, एसिटिक एसिड हुआ, ये भी आप लोगों का antiseptic की तरीके से काम करता है। मेटेलिक साल्ट में अगर आ जाएं तो silver nitrate, silver sulphadiazine, mild silver protein, zinc sulphate, zinc oxide और कैलामीन। तो ये सारे के सारे आपके मेटेलिक साल्ट हैं जो आपके antiseptic और disinfectant की कैटेगरी में। जी हाँ, अगर डाइज की बात करें तो प्रोफ्लेविन और एक्रीफ्लेविन के अलावा जेंटियन वायलेट है, जिसका मैंने शुरू में ही जिक्र किया था आपसे। तो ये आपके क्लासिफिकेशन में हो गए। फ्यूरॉन डेरिवेटिव में एक ड्रग आता है नाइट्रोफ्यूराजोन। तो ये सारे आपका इस तरीके से क्लासिफिकेशन कंप्लीट हो गया। ये आपको मतलब चार से पांच बार पढ़ोगे तो आपको दिमाग में रहेगा, जब क्वेश्चन सामने आएगा आप टिक लगा दोगे इसको, है ना। तो ये हो गया आपकी पूरे classification of antiseptic and disinfectant. चलिए, तो एक टॉपिक आपका ये कंप्लीट हुआ। अगला टॉपिक आता है आप लोगों का एक्टोपैरासाइटिसाइड्स। ये आपका थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और यहाँ पे थोड़ा समझने वाली बात ये है कि एक्टोपैरासाइटिसाइड्स क्या होते हैं। कि देखिए, आप लोगों ने पैरासाइट तो सुना हुआ है। पैरासाइट मतलब जो आपके इंटेस्टाइन पे एक्ट करते हैं, बहुत सारे पैरासाइटिक डिसीज़ आपने सुनी होंगी, स्लीपिंग सिकनेस आपने सुना हुआ है, है ना। वो मतलब एक तरीके से आपकी बॉडी में अंदर जाके काम करते हैं। लेकिन यहाँ पे एक वर्ड लग गया एक्टो। एक्टो का मतलब क्या होता है? एक्टो का मतलब होता है बाहर, मतलब बॉडी के बाहर, बॉडी के अंदर की बात नहीं हो रही, यहाँ पे बात हो रही है बॉडी के बाहर। और पैरासाइट का मतलब क्या है? पैरासाइट। और साइड्स का मतलब क्या हो गया कि किल करना, ठीक है, सभी को पता है साइड का मतलब होता है किल करना, पैरासाइट का मतलब हो गया बॉडी के बाहर, और एक्ट वो पैरासाइट का मतलब हो गया पैरासाइट, और एक्टो का मतलब हो गया बॉडी के बाहर।
मतलब अगर मैं आपसे ये बोलूं कि आपकी बॉडी के बाहर जो पैरासाइट आपको परेशान कर रहे हैं, आपको एलर्जी कॉज कर रहे हैं, इचिंग कॉज कर रहे हैं, उनको हम लोग मारेंगे, अगर उनको किल करेंगे तो टर्म हमारा बन जाएगा एक्टोपैरासाइटिसाइड्स। अब भाई बॉडी के बाहर कहाँ कहाँ वो किल हम मतलब प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं, तो एक तो हो गई भाई हमारी स्किन, हमारी स्किन पे कहीं भी बाहरी रूप से वो हमारी स्किन पे ही अपना घर बना लें। दूसरा हमारे हेयर्स भी एक बहुत अच्छा उनका मीडियम होता है जहाँ पर वो छुप जाते हैं और अपना काम करना स्टार्ट कर देते हैं। तो इन्हीं के बारे में बात करते हैं, चलिए। तो यहाँ पर हमारे एक्टोपैरासाइटिसाइड्स वो ड्रग हैं that are used to kill parasites that live on body surface. देखिए जो बोल रहा था वो आ गया, जो आपकी बॉडी की सरफेस पर रह रहे हैं, जो आपकी बॉडी की सरफेस पर रह रहे हैं और आपको प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं, इचिंग हो रही है आपको उनसे, उसको हम लोग बोलते हैं एक्टा पैरा, एक्टोपैरासाइटिसाइड्स। आप बहुत देखा होगा कॉमन खुजली की प्रॉब्लम हो जाती है, तो वो जनरली इन्हीं के कारण होती है, एक्टोपैरासाइट्स के ही कारण होती है। उसी की हम लोग आज बात करेंगे। Minute arthropods infecting human skin and hair are, जो छोटे-छोटे आर्थ्रोपोड्स होते हैं जो ह्यूमन स्किन और हेयर को अफेक्ट करते हैं वो कौन-कौन से हैं? एक तो हम बोलते हैं लाइस या लीस बोल सकते हैं इसको। ये लीस जो होती है ये पेडिकुलस स्पीसीज की होती है और ये विंगलेस इंसेक्ट होते हैं, मतलब इनके पंख नहीं होते हैं और ये वहीं के वहीं आपके मेनली हेयर जो होते हैं ना, ये जनरली हेयर में ही प्रेजेंट होते हैं, जिसको आप लोग हिंदी में जूं बोल सकते हो या जो आप अपनी, अ, लोकल लैंग्वेज में बोलना चाहें। लीस का मतलब होता है जो हेयर्स में हमारे बालों में प्रेजेंट होते हैं, उनको हम लोग बोलते हैं। दूसरा है हमारा माइट्स। माइट्स क्या होता है कि ये आपकी स्किन के ऊपर घर बना लेते हैं। जो माइट्स है ये आपका स्किन के ऊपर घर बना लेते हैं, स्किन की सरफेस पे घर बना लेते हैं और ये इनको आप सैरकोप्ट्स या फिर एकरस स्कैबीज एरेक्निड्स बोलते हैं। देखिए इनसे जो बीमारी होती है उसी को हम लोग बोलते हैं स्कैबीज, क्योंकि माइट्स क्या करते हैं आपके स्किन पे या फिर आपके ग्रोइन एरिया में या फिर आपके फिंगर्स के बीच में, ये सब इनके फेवरेबल कंडीशंस होती हैं जहाँ पर इनको अच्छा टेम्परेचर और अच्छा मॉइस्चर मिल जाता है और वहीं पर ये अपना, अ, ग्रो करना स्टार्ट कर देते हैं। अब स्कैबीज के बारे में बात करते हैं तो इस गाइज स्पीसीज स्कैबीज क्या है? स्कैबीज इज हाईली कॉन्टेजियस। अगर किसी को स्कैबीज है तो अगर उसको स्कैबीज है तो उससे दूसरे इंसान में फैलने का खतरा बहुत ज़्यादा होता है जिन जिनके वो कॉन्टैक्ट में आता है, है ना। दूसरी चीज़ जो स्कैबीज में क्या होता है कि जो माइट्स होते हैं ना, mites burrows through the epidermis. देखिए जो भी मैं बात कर रहा था वही चीज़ सामने आ गई। ये एपिडर्मिस पे अपना घर बनाते हैं, लेइंग एग्स, वहाँ पर अपने अंडे देते हैं, which form papules that itch intensely, और बहुत ज़्यादा खुजली होती है, वहाँ पर धब्बे बन जाते हैं, बड़े-बड़े पेप्यूल्स बन जाते हैं जो आपको बहुत ज़्यादा इचिंग कॉज करते हैं।
अगला पॉइंट है the finger webs are the preferred sites of entry. जो आपकी उंगलियों में जगह प्रेजेंट होती है, उंगलियों के बीच में, नाखूनों के बीच, नाखूनों के अंदर, तो यहाँ पर ये एंट्री करते हैं और ये बहुत जल्दी आपके स्प्रेड हो जाते हैं। फिर वहाँ से आपके फोर आर्म में, ट्रंक में, जेनाइटल्स में और लोअर लेग्स में, पैरों में भी बहुत ज़्यादा खुजली करते हैं। तो ये हो गया आपका स्कैबीज की कैसे फैलती है। अगला पॉइंट जो पेडिकुलोसिस है, पेडिकुलोसिस का मतलब हो रहा है, मैं लीस की बात कर रहा हूँ। पेडिकुलोसिस में क्या है कि जो लीस थ्राइव ऑन, जो लीस होती है मेनली एक तो आपके हेड में प्रेजेंट होती है, सभी को पता है जो आपके, अ, बालों में होते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं पेडिकुलोसिस कैपिटिस। दूसरा ये बॉडी पे भी प्रेजेंट होते हैं कभी-कभी, इसको बोलते हैं पेडिकुलोसिस कॉस्पोरोसिस, कॉस्पोरिस। और एक ये आपके प्यूबिक रीजन में भी प्रेजेंट होता है, इसको हम लोग बोलते हैं पेडिकुलोसिस प्यूबिस। तो ये तीन तरीके से जो लीस है ये आपका, अ, <clears throat> present रहती है। ये क्या कॉज करता है, लीस के साथ एक इंपॉर्टेंट फैक्टर भी है। लीस के साथ इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या है कि ये आपका इचिंग तो कॉज करती है, साथ में ब्लड को भी सक करती है, इसीलिए ये खतरनाक होती है। साथ में ये ट्रांसमिट करता है टाइफस को और रिलैप्सिंग फीवर को। तो जो लीस होती है वो आपका <clears throat> ये तीन कैटेगरी में डिवाइड कर दिया है, कहाँ कहाँ प्रेजेंट रहती है, और ये इसकी मैंने आपको कैरेक्टरिस्टिक फीचर बता दी है। अगला पॉइंट, अब मैं बात करते हैं इसके ड्रग्स की, कौन-कौन से ड्रग हैं जो इसको किल करेंगे, इसको हटाने के लिए यूज़फुल हैं। अब देखिए क्वेश्चन यहाँ से बनने के चांसेस हैं। क्वेश्चन डायरेक्टली आपको ज-, ये तो मैंने जनरल नॉलेज दे दी लीस के बारे में, स्कैबीज या पेडिकुलोसिस किसको बोलते हैं वो बता दिया है ना। अब ड्रग्स की जब बात करेंगे तो गाइस सबसे इंपॉर्टेंट पहले नंबर पर ड्रग आता है हमारा परमेथ्रिन। बहुत ज़्यादा पूछा जाने वाला ड्रग है हमारा परमेथ्रिन, पहला ड्रग। परमेथ्रिन के बाद हम लोगों का सल्फर, जो हम लोग एंशिएंट टाइम में यूज़ करते थे। तीसरा है लिंडेन। लिंडेन को ही हम लोग बोलते हैं बी एच सी, समझेंगे आगे क्या है ये। उसके बाद आता है आपका डाइकोफेन, जिसको बोलते हैं डी डी टी। इसके बाद है हमारा बेंजाइल बेंजोएट, फिर हमारा आइवरमेक्टिन और लास्ट में हमारा क्रोटेमिटॉन। तो अब ये जो ड्रग्स हैं इनमें से अगर मैं इंपॉर्टेंट ड्रग की बात करूं तो एक आपका परमेथ्रिन है, एक आपका आइवरमेक्टिन है जो हम लोगों को पढ़ना चाहिए, बेंजाइल बेंजोएट भी अच्छा ड्रग है हम लोगों का। तो ये सारी चीज़ें हम लोग अभी डिस्कस करेंगे। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं परमेथ्रिन की। ये जीपैट में भी या किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। भाई परमेथ्रिन की ब्रॉड स्पेक्ट्रम एक्टिविटी होती है, सबसे पहली चीज़ बहुत ज़्यादा एफिकेसियस है, चाहे भाई आपको स्कैबीज हो चाहे आपको पेडिकुलोसिस हो, मतलब लाइस की प्रॉब्लम हो, लीस की प्रॉब्लम हो।
दोनों ही कंडीशन में आपका परमेथ्रिन बहुत ज़्यादा इफेक्टिव हो जाता है। आपने देखा होगा डॉक्टर्स जनरली जब खुजली हो जाती है तो एक दवा देते हैं कि उसको पूरी बॉडी पर लगा के रात में सोना होता है, सुबह उठ के पूरी बॉडी वॉश करनी होती है। गर्दन से नीचे लगाते हैं, चेहरे पर नहीं लगाते इसको। तो परमेथ्रिन ही जनरली प्रोवाइड कराते हैं और इसका यूज़ भी इसी तरीके से होता है कि जब भी पूरी बॉडी में खुजली हो जाती है आपको तो वो जनरली माइट की प्रॉब्लम होती है, स्कैबीज़ की प्रॉब्लम होती है। तो उस कंडीशन में डॉक्टर्स आपको बोलते हैं कि आप गर्दन के नीचे, आपके नेक के नीचे पूरी बॉडी पर रात में इसको लगाएंगे, अप्लाई करेंगे स्किन पे और सुबह उठ के आप लोग नहा लेंगे, तो वो आपका परमेथ्रिन ही आपका ड्रग होता है। अगली चीज़, it causes neurological paralysis in insect. कैसे काम करता है? It causes neurological paralysis in insect by delaying depolarization. ये इसका मैकेनिज्म है कि ये न्यूरोलॉजिकल पैरालिसिस कॉज करता है। अगला पॉइंट, इसकी टॉक्सिसिटी और रेजिस्टेंस बहुत कम है। यही रीज़न होता है कि ये जो ड्रग है इसका आपका बहुत ज़्यादा भी यूजेबल है, बहुत ज़्यादा आपका ड्रग ऑफ चॉइस माइट्स के केस में बताया जाता है। देखिए मैंने जो बोला वही चीज़ आ गई, it is the first drug of choice for scabies and pediculosis. Exam में आ जाए तो बस याद रखना है भाई कि परमेथ्रिन ही वो ड्रग है जो आपका फर्स्ट ड्रग ऑफ चॉइस है, चाहे आपको स्कैबीज हो चाहे आपको पेडिकुलोसिस हो। अगला पॉइंट, लिंडेन जो ड्रग की बात कर रहे थे उसी को हम लोग बोलते हैं गामा बेंजीन हेक्साक्लोराइड। ये क्या करता है? It kills lice and mites by penetrating through their chitinous cover and affecting the nervous system. Actually क्या होता है, जो माइट्स होते हैं और जो लीस होता है इनके ऊपर एक कवर प्रेजेंट होता है, इसको काइटिन की लेयर बोलते हैं, ठीक है। तो ये जो लिंडेन होता है जिसको हम गामा बेंजीन हेक्साक्लोराइड भी बोलते हैं, ये क्या करता है, ये इसको पेनिट्रेट करता है और इसके नर्वस सिस्टम पे जाके एक्ट करता है। अगला पॉइंट, दोनों ही माइट्स और जो लीस हैं, it can develop resistance to lindane. ये लिंडेन से रेजिस्टेंस कॉज कर सकता है, उसका क्योर रेट भी हंड्रेड परसेंट नहीं है। जब इसका हंड्रेड परसेंट क्योर रेट नहीं है तो क्या करेंगे भाई, रेजिस्टेंस भी डेवलप कर रहा है। इसका मतलब ये हो गया इसके साथ में हमें कुछ ना कुछ ऐड करना होगा, एक कोई कॉम्बिनेशन बनाना होगा। तो ये देखिए, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए मैंने आपका पॉइंट ऐड किया है कि लिंडेन के साथ बेंजाइल बेंजोएट अगर आप मिला दोगे तो क्या होगा, ये रेजिस्टेंस जो हो रही थी भाई उसको भी कम कर देगा और जो क्योर रेट जो हंड्रेड परसेंट नहीं था वो भी आपका इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। अगला पॉइंट, इसका डिसएडवांटेज क्या है? इसका डिसएडवांटेज ये है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा लिपिड सॉल्युबल होता है ना, इसलिए स्किन के थ्रू एब्जॉर्ब हो जाता है और सीएनएस को स्टिमुलेट कर देता है, वर्टिगो कन्वल्जन्स जनरली कॉज करता है। इसलिए हम लोग अब इसका यूज़ नहीं करते। मैंने बताया फर्स्ट चॉइस बोला जाएगा तो परमेथ्रिन है, बाकी लिंडेन का यूज़ आप कर सकते हो बेंजाइल बेंजोएट के साथ, ठीक है।
तीसरा बहुत इंपॉर्टेंट ड्रग जो अगर पूछा जाए आइवरमेक्टिन, इसकी एक ही लाइन है जो मैं आपको इंपॉर्टेंटली बताऊंगा, और वो लाइन है सबसे पहली जो मैंने लिख दी है, it is only, only लिखा हुआ है भाई, it is only orally administered drug used for ectoparasite. Ecto, थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक है, एक्टो है, एक्टोपैरासाइटिसाइड्स की केस में ये अकेला ऐसा ड्रग है जो आपका ओरली एक्टिव है। समझ में आ गया? इस पॉइंट को लिख लो, इंपॉर्टेंट है ये बहुत ज़्यादा, ठीक है। ये अकेला ऐसा ड्रग है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा मतलब यूज़ करते हैं, जो ओरली दिया जाता है, बाकी और कोई भी ड्रग ओरली नहीं दिया जाता, वो टॉपिकली आपके यूज़ होते हैं। अगला पॉइंट, ये स्कैबीज पेडिकुलोसिस दोनों में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। डोज जो होती है इसकी वो 0.2 एम जी पर के जी रहती है। एडल्ट में जनरली हम लोग 12 एम जी तक देते हैं, ठीक है। और अगला पॉइंट ये है कि ये जो बच्चे होते हैं 5 साल से कम के, जो प्रेग्नेंट फीमेल या लैक्टेटिंग वुमेन है, उनके अंदर जनरली हम इसको नहीं देते हैं, अवॉइड करते हैं आइवरमेक्टिन को। तो गाइज ये हो गया आपका आइवरमेक्टिन। उसके बाद आता है डीडीटी, डाइकोफेन जिसको बोलते हैं। डीडीटी का फुल फॉर्म होता है डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरो इथेन, ठीक है। ये एक बहुत अच्छा इंसेक्टिसाइड है, ये देखिए आ गया। It is a popular insecticide जो जनरली मॉस्किटो, फ्लाइज और अदर पेस्ट के लिए हम लोग यूज करते हैं, ठीक है। अगला पॉइंट है हमारा, it penetrates through exoskeleton. ये एक्सोस्केलेटन से पेनिट्रेट करता है और ये न्यूरोटॉक्सिन रहता है आर्थ्रोपोड्स के लिए, इसलिए हम लोग डीडीटी को, लेकिन हम लोग बॉडी पे इसका यूज़ नहीं करते, जनरली इंसेक्टिसाइड है, है ना। ये एक्सोस्केलेटन को पेनिट्रेट करता है और आर्थ्रोपोड्स को न्यूरोटॉक्सिसिटी भी कॉज करेगा, इससे वो ख़त्म हो जाते हैं। एक और चीज़, जैसे मैंने आपका वहाँ बताया था लिंडेन का, ऐसा यहाँ भी है कि जब इसको आप बेंजाइल बेंजोएट के साथ मिला देते हो तो ये इसका जो कॉम्बिनेशन होता है ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है, ठीक है। तो ये आपका डाइकोफेन का इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया। <clears throat> और लास्ट में अब हमारा आता है सल्फर। अगर हम सल्फर की बात करते हैं तो पुराने टाइम से यूज़ कर रहे हैं हम लोग ओल्डेस्ट स्कैबीसाइड, ठीक है। आगे आपका this is your oldest scabicide, weak pediculocide, antiseptic, fungicide and keratolytic. मतलब ये स्कैबीसाइड बहुत पुराना है लेकिन बहुत अच्छा पेडिकुलोसाइड इसको या antiseptic आप नहीं बोल सकते, ठीक है। वीक एक्टिविटी शो करता है लेकिन बहुत पुराना है, सबसे पहले सल्फर ही हम लोग यूज़ किया करते थे। ये क्या करता है, देखिए यहाँ इंपॉर्टेंट पॉइंट है एक, इसीलिए मैंने आपको सल्फर लिखा है कि it is applied to skin. जब इसको आप स्किन पर लगाते हो तो स्लोली रिड्यूस हो जाता है H two S, hydrogen sulphide में, और oxidised to S O two and pentathionic acid, ठीक है। ये रिड्यूस हो जाता है एच टू एस में और ऑक्सीडाइज हो जाता है सल्फर डाइऑक्साइड और पेंटाथोनिक एसिड में, पेंटाथायोनिक एसिड में।
ठीक है, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि सल्फर जब जाता है तो बॉडी में जाने के बाद बॉडी पे अप्लाई करते हैं तो उसका रिडक्शन होने के बाद क्या बनाता है और दूसरा ऑक्सीडाइज होने के बाद क्या बनाता है। तो यहाँ पर जो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं वो ये कंफ्यूज होते हैं, वो क्या सोचते हैं कि पेंटाथोनिक एसिड पे टिक मार देते हैं, पेंटोथेनिक एसिड पे। विटामिन बी फाइव का नाम मैंने बताया था पिछले कई, च-, कुछ लेक्चर में कि बी फाइव को बोलते हैं पेंटाथोनिक एसिड, पेंटोथेनिक एसिड। वो पेंटोथेनिक है, यहाँ पर पेंटाथायोनिक एसिड है। तो डिफरेंस है दोनों में, ऑप्शंस ऐसे ही कंफ्यूज करता है, ठीक है। यहाँ पर है पेंटाथायोनिक एसिड और वो होता है पेंटा, पेंटोथेनिक एसिड, डिफरेंस है दोनों में। थायो वर्ड आ गया मतलब सल्फर की बात हो रही है, बस सिंपल सा आपका तरीका याद कर लेना, ठीक है। दूसरी चीज जो इसमें जो लास्ट में मैंने बताया ना pentathionic acid and sulph SO two है, तो latter one dissolve the cuticle of each mite and kill it. अगर आपसे पूछा जाए कि उस माइट को किल करने के लिए कौन सी चीज रिस्पॉन्सिबल होती है, तो वो आपकी होती है लेटर वन, मतलब पेंटो, पेंटाथायोनिक एसिड, ठीक है। तो ये आपका सल्फर का पॉइंट हो गया। और इसका जो डिसएडवांटेज है वो ये होता है कि इसका ट्रीटमेंट थोड़ा मैसी होता है और बहुत मतलब कंफर्टेबल नहीं है, और इसकी जो स्मेल भी होती है, जो ऑर्डर होता है इसका, वो बहुत ज़्यादा गंदा होता है, इसलिए इसको जनरली अवॉइड किया जाता है। तो गाइज ये थे आपके आज के पूरे टॉपिक्स में कौन-कौन से ड्रग्स हैं जो आप लोग यूज़ करते हैं, इसको आप लोग एक नज़र से देखेंगे, इसको नोट कर लीजिए। बाकी आपको अगर वीडियो अच्छा लगा है, आपको समझ में आ रहा है, तो आप इसको ज़रूर शेयर कीजिए उन लोगों के साथ जिनको इसकी ज़रूरत है। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन जरूर दबाइए, इससे आपको नोटिफिकेशन कंटिन्यू मिलते रहेंगे। चलिए thank you, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय।